नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं ज्योतिषकार कमल आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल ASTRO KAMAL में या अलौकिक साधना में, दोनों में से किसी भी चैनल पर वीडियो आ सकता है और आप दोनों, आप लोगों का दोनों में से किसी भी चैनल पर, दोनों चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसमें बढ़िया बढ़िया साधनाएं हम देते रहते हैं और सिद्ध पुरुषों से उनकी कृपा से बढ़िया बढ़िया साधनाएं आती रहती हैं, जो आम जनमानस के कल्याण के लिए बहुत ही कीमती साधनाएं हैं। दोस्तों, आज मैं एक छोटी सी दो मिनट पाँच मिनट में वीडियो खत्म कर दूंगा। छोटी सी एक साधना, वो साधना मैं आपको देना चाहता हूँ। ये साधना बहुत ज़बरदस्त है। अक्सर किसी के बारे में कुछ भी जानना हो, पूछा लेना हो, किसी की कोई तकलीफ मिटाना हो, कोई भी सूचना आपको चाहिए तो इस्लाम के बड़े-बड़े साधक इस साधना का प्रयोग करते हैं। दोस्तों, यह साधना किसी का भी काल ज्ञान बताने में सक्षम है और ऐसा हर धर्म में होता है, ईसाइयों में होता है, बुद्धिस्टों में होता है। तिब्बती कुछ साधनाएं हैं जो बहुत ज़ोरदार साधनाएं हैं, इस्लाम में भी बहुत अच्छी अच्छी साधनाएं हैं। सनातन धर्म की तो बात ही अलग है, उनकी तो, उनका तो कोई मुकाबला ही नहीं है। लेकिन हर आदमी को अलग-अलग साधनाओं में रुचि हो जाती है और अलग-अलग साधनाएं ही हर आदमी को रुचिकर होती है। जैसे किसी का शनि अगर बलवान है तो उसे ईसाई समुदाय की जो साधनाएं होती है वो जल्दी सफल होती है। किसी का राहु बलवान है तो उसे मुस्लिम साधनाएं जल्दी सफल होती है और किसी का बृहस्पति बलवान है तो सनातन धर्म की साधनाएं जल्दी सफल होती है। शुक्र बलवान हो, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं अलग-अलग। मैं मुस्लिम इस्ला-, इस्लाम धर्म की एक साधना बताता हूँ। जो करना चाहे वो करे, जो नहीं करना चाहे उनको कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ऐसी साधनाएं हर, हर समुदाय में मिलती है, हर वर्ग में मिलती है, हर धर्म में मिलती है। तो आप किसी भी धर्म की साधना उठा करके कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं कि इस्लाम की ही करो। इस्लाम की एक साधना है, बढ़िया साधना है। किसी भी जुम्मेरात से आपको पूर्ण पवित्रता पूर्वक, पूर्ण पवित्रता का मतलब क्या है? प्याज लहसुन तक नहीं खा सकते, हींग नहीं खा सकते, मूली नहीं खा सकते, कोई भी चीज़ जिससे मुंह से बदबू आती है वो तक नहीं खा सकते। पान, गुटखा, बीड़ी, तंबाकू, इनकी तो बात ही बहुत दूर है, खाने पीने में ये तक नहीं खा सकते। और इसमें थोड़ा नियम का पालन भी करना पड़ता है, ब्रह्मचर्य का नियम इसमें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ऐसे बहुत सारे नियम हैं जिनका पालन करके आप इस साधना को करेंगे।
कोई चीज़ काटना पीटना नहीं पड़ता है, सच बोलना पड़ता है, सत्य का पालन करना पड़ता है। इस प्रकार से बहुत सारे नियम है जिनका पालन करते हुए आप इस साधना कर सकते हैं। किसी भी मज़ार में, मज़ार के पास, मज़ार के अंदर, हाँ, मतलब जहाँ वो बना हुआ होता है ना बैठने के लिए, वहाँ वहाँ बैठ करके रात नौ बजे के बाद इस साधना को करना पड़ता है। आपको, आपके पास एक माला चाहिए, वो जो मुसलमानों में होते हैं ना चमकीली चमकीली सी माला प्लास्टिक के दानों की, वो माला चाहिए। कोई सिद्ध विधि की इसमें आवश्यकता नहीं है, सीधा उठा लो माला, काम में ले लो। और इसमें उल्टे हाथ से माला फिरती है और मुसलमानी तरीके से ही साधना को करना पड़ता है। मुसलमानी तरीके से मतलब है कि वज्रासन में बैठ करके, पश्चिम दिशा में मुख रख करके, सफ़ेद कपड़े पहन करके, सर पे टोपी पहन करके इस साधना को करना पड़ता है। एक मुसल्ला बिछा लें, मुसल्ला बिछा करके उस पर बैठ जाएं, बैठ करके लौंग इलायची मेवा कुछ भोग चढ़ा दें आप मज़ार में और पांच अगरबत्ती जला दें। पांच अगरबत्ती जला करके अब इस साधना को करना पड़ता है। आप चाहे इकतालीस दिन साधना करो, चाहे बयालीस करो, आपका सवा लाख मंत्र पूरा हो जाना चाहिए। सवा लाख मंत्र पूरा हो गया, साधना सिद्ध है, साधना सिद्ध है। आपको बैठे बैठे ही काल ज्ञान होने लगेगा। किसी के बारे में कुछ भी पता करना हो आप फट से पता कर सकते हो। छोटा सा मंत्र है, आप आराम से सवा लाख कर सकते हो, आप तो इक्कीस दिन में कर सकते हो। या खबीरो अखबरनी, ये मंत्र है। इस मंत्र का उपयोग करके आप बहुत जल्दी इस मंत्र का इस मंत्र का सवा लाख जाप करने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत आसानी से हो जाता है। फिर भी आप अगर इक्कीस दिन इकतालीस दिन इस साधना को जैसे आपकी सुविधा हो वैसे करना चाहो वैसे कर सकते हो। मैंने सारा विधि विधान बता दिया है, बस पवित्रता इसमें सब कुछ है। वो जो जिस मज़ार में बैठे हो वहाँ पवित्रता का पालन करना पड़ेगा। पवित्रता का पालन करके साधना करो, आपकी बहुत गजब की साधना रहेगी और आपको शक्ति प्राप्त होगी। और आप किसी के बारे में भी कुछ भी जान सकते हैं, आप जान करके लोगों का भला कीजिए ताकि शक्ति आप पर हमेशा खुश रहे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। पहली बार हमारे चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब करना, पास में जो बेल आइकॉन का बटन हो दबा देना ताकि हमारी ज्ञानवर्धक जानकारीपूर्ण वीडियो सबसे पहले आपके पास आ सके। जय श्री कृष्णा दोस्तों।